मैं हूँ प्रब्चोत कॉर और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बहुत दिनों से चर्चा थी की पद्मावधी की शूटिंग शुरू हो गई है और सेट पर काफी पाबंदी भी थी ताकि सेट पर से कोई तस्वीर बाहर ना जा पाए आखिरकार रनवीर सिंग ने खुद ही अपना लुक आउट किया और अब फिल्म के कास्टिंग डिरेक्टर ने दिपिका की स्केच डाली है और इसे देख कर कया सो यही लगाया जा रहे हैं कि ये दिपिका की लुक कुछ ऐसी ही होगी हाला कि अभी अधिकारक तोर पर कुछ भी नहीं बोला गया है पद्मावती संजलीला बंसाली की फिल्म जो शुरू से ही चर्चा में है पहले तो फिल्म कास्टिंग की वज़े से काफी चर्चा में थी लेकिन काफी चर्चाओं के बाद दिपिका पादकोर्ण, रनवीर सिंग और शाहित का नाम फाइनल किया गया इसकी शूटिंग भी शुरू हो गई है और अब दिपिका पादकोर्ण का पहला लुक पद्मावती की कास्टिंग डिरेक्टर ने दिपिका की ये स्केच सोशल मीडिया पर डाली थी जिसे देखकर कया जगाय जा रहे हैं कि दिपिका का लुक कुछ ऐसा ही होगा रनवीर सिंग ने भी अपना पहला लुक खुदी रिवील किया इसमें उनकी आँके नजर आ रही है इससे कोई शक नहीं कि दिपिका पादकोर्ण राणी के किरदार में बेहत शानदार लगेंगी दिपिका पादकोर्ण अगर रॉयल लुक में आदी हैं तो हमेशा ही अच्छी लगती हैं बाजिराव मस्तानी में भी लोगों ने उन्हें काफी पसंद किया था दिपिका रॉयल अंदास के लिए फोटोगरफर और ड्रेस डिजाइनर में भी फेवरिट हैं दिपिका पादकोर्ण की इन तस्वीरों को देखकर समझ जाएंगे कि वो कितनी अच्छी लग सकती हैं ये सबी तस्वीरे फोटोशूट की हैं सबसे बड़ी बात तो ये है कि दिपिका खूपसूरत ही नहीं साथ ही साथ उनकी अक्टिंग भी शानदार है और रॉयल लुक में भी वो परफेक्ट लगते हैं फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही बॉलिवर्ट की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे है फिल्मी बीट